नमस्कार दोस्तों और भाइयों, ये एक geyser का कंप्लीट फ्रेम है। हम इसको ओपन किए हैं सिर्फ इसीलिए कि इसमें आउटपुट का पाइप कौन सा है और इनपुट का पाइप कौन सा है, हम आपको डीपली बताने का प्रयास करेंगे। बहुत से यूट्यूबर दोस्तों गलत इन्फॉर्मेशन यूट्यूब में डाल देते हैं कि inlet का पाइप ये है, आउटपुट का पाइप ये है। दरअसल वो होता नहीं है, बल्कि पानी जाम हो जाता है, पानी आपका नीचे नहीं आता। तो ऐसे यूट्यूबर से सावधान रहे जो आपको सही ज्ञान नहीं देते हैं। मैं आपको क्लियर बताऊंगा कि inlet का पाइप और outlet का पाइप कौन सा है। देख सकते हैं वीडियो में दोनों तरफ सेफ्टी बल्ब लगा हुआ है। आप कंफ्यूज हो जाइएगा कि inlet और outlet का पाइप कौन सा है दोस्तों, इसीलिए वीडियो पर बने रहें। इसी तरह एक यूट्यूबर ने गलत इन्फॉर्मेशन के कारण बिगनर परेशान हो गए और हमसे कमेंट किए कि इस पर वीडियो बनाइए। देखिए उस यूट्यूबर ने क्या-क्या कमाल किया है, आगे देखिए।
और इसमें inlet और outlet pipe होते हैं, जो कि inlet पाइप यहाँ नीचे तक ही होता है और outlet pipe जो होता है वह geyser की टंकी के ऊपर की साइड से होता है, जो कि ओवरफ्लो टाइप सिस्टम होता है, जिससे कि geyser में पानी भरा।
ये यूट्यूबर भाई साहब का कहना है ये जो रिंग किया हुआ पाइप है, ये लाल कलर का तीर से जो हम दर्शा रहे हैं, ये हो गया आपका आउटपुट का पाइप। कैसे आउटपुट जाएगा, आप ही फैसला कीजिए। इसका पाइप तो मुड़ा हुआ है, कैसे आउटपुट जाएगा, आगे चर्चा करते हैं। आपको इसी तरह फंसाया जाता है। ये जो मुड़ा हुआ पाइप ये हमेशा inlet का होता है, ये जो सीधा पाइप जो हरा रंग का तीर से दिखा रही है ये होता है आउटपुट का। आपको केवल मूर्ख बनाया जा रहा है दोस्तों। अब जो हम आपको प्रैक्टिकली बताएंगे और दिखाएंगे, आप समझ जाएंगे कि आपसे आउटपुट और इनपुट का पाइप कौन सा है। अब ध्यान से देखिए दोस्तों, वीडियो आप स्किप करेंगे नहीं समझ पाएंगे। ये जो पाइप जो हम दर्शा रहे हैं ये हो गया आपका आउटपुट का पाइप। देखिए एकदम सीधा हम हाथ से ले गए। ये पाइप हमेशा सीधा रहेगा, कभी राउंड नहीं होगा। इससे पानी डायरेक्ट घुसेगा ताकि पानी में भी घुसने में भी कोई दिक्कत नहीं आएगा। ये हो गया आउटपुट का पाइप जो सीधा है, और जो पानी में डायरेक्ट आएगा वो आउटपुट का। ये हो गया इनपुट का। इसमें सेफ्टी वाल्व भी होता है, किसी में आउटपुट में भी होता है। इसको कैसे पहचानेंगे, ये इनपुट का पाइप है तो ये पाइप को देखिए हम सीधा लेके जा रहे हैं हाथ से। ये हमेशा जलेबी की तरह मुड़ा हुआ होता है, देख सकते हैं। देखिए देखिए सीधा लेके गए हम हाथ से, ये जलेबी की तरह मुड़ा हुआ ये इसलिए कि ये इनपुट है, ये पानी घूम के आके geyser में भर जाएगा, एलिमेंट से पानी ऊपर चढ़ जाएगा, इसीलिए इसको यहाँ तक दिया गया है। जो मुड़ा हुआ पाइप है वही इनपुट का होता है दोस्तों, और ये जो लंबा पाइप जो स्टिक वाला होता है वो हमेशा आउटपुट होता है। आउटपुट में आउटपुट का पाइप यदि मुड़ा हुआ रहेगा तो पानी कैसे आएगा दोस्तों, आप ही फैसला कीजिए। एक बात और, जब ये फ्रेम geyser में फिट होगा तो आप कैसे इनपुट आउटपुट पता करेंगे, तो तार घुसा के हम लोग चेक करेंगे कि यदि तार हमारा सीधा चल जा रहा है तो वो आउटपुट है, जो तार फंस रहा है वो इनपुट है। अच्छा, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर लगे। मिलते हैं किसी नेक्स्ट इलेक्ट्रिकल रिलेटेड वीडियो में। जय हिंद।